हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए जो टॉपिक लेके आया हूं वो ये है कि कैसे आप ये चेक कर सकते हैं कि एक जो डोमेन है वो अवेलेबल है कि नहीं है with the help of APIs. तो यहाँ पे जैसे कि आपने बहुत सारी वेबसाइट्स में देखा होगा, जैसे अगर आपने गोडैडी है या फिर बिग रॉक है, यहाँ पे जब आप जाते हैं तो आप Domain Availability को चेक करते हैं, डोमेन को डाल के कि ये डोमेन जो है पर्टिकुलर वो डोमेन अवेलेबल है कि नहीं है। तो हम भी कुछ आज ऐसा ही करने वाले हैं हमारे वीडियो में। तो उसके लिए हम लोग एक API का यूज करने वाले हैं। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये वो वेबसाइट है जहां से हम लोग API बनाने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। तो सबसे पहले हम चलते हैं हमारे साइन अप पे। और फ्रेंड्स, ये वीडियो आप पूरा देखिएगा बिना स्किप करें, और एंड ऑफ this video अगर आप ये वीडियो ध्यान से देखते हैं तो एक चीज आप अभी से श्योर कर लीजिए कि अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं तो आपके जो टॉपिक यहाँ पे कवर होंगे वो ये हैं कि कैसे हम किसी API से डेटा फेच करते हैं, अगर हमें जावास्क्रिप्ट से API बनानी है तो कैसे बनेगी, और अगर हमें PHP से API बनानी है वो कैसे बनेगी। इसके साथ में आप लोगों को ये भी क्लियर होगा कि अगर आपको Ajax के थ्रू PHP की फाइल को हिट करके डेटा लेके आना है API के थ्रू वो कैसे होगा, और साथ ही साथ जो हम PHP का API का काम है वो हम कर्ल के थ्रू करने वाले हैं। तो ये जो वेबसाइट है, जब मैं यहाँ पे आता हूँ तो ये मुझे बता रही है कि 500 फ्री API क्रेडिट देती है मंथली। मतलब इस वेबसाइट के थ्रू, इन API के थ्रू मैं 500 बार हिट कर सकता हूं हमारे API को। तो चलते हैं, ये आ, मेरी डमी ईमेल आईडी है जो मैं यूज करता हूं मेरे वीडियोस में, तो मैं ये ईमेल आईडी कॉपी कर लेता हूं और आ, मेरा एक यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूं। पासवर्ड डाल दिया और मैं यहाँ पे साइन अप कर लेता हूँ। ये Subscribe to our newsletter को आप चाहें तो अनचेक भी कर सकते हैं। एक ईमेल आया होगा मेरे पास वेरिफिकेशन के लिए, ईमेल आ गया और यहाँ से मैं ये लिंक पे कंफर्मेशन दे देता हूँ। कंफर्मेशन आ गया। कंफर्मेशन होने के बाद अगर आप देखें तो ये एक API की मुझे की मिल गई। इस API के की के थ्रू मैं बेसिकली ये आइडेंटिफाई कर सकता हूं कि ये पर्टिकुलर डोमेन अवेलेबल है कि नहीं है। अगर आप ये लिंक को देखें तो ये हमारा बेसिकली API है, इसमें एक ही API का की है और ये जो लास्ट में पैरामीटर आ रहा है ये डोमेन है। तो अगर आप इसको गूगल पे भी डायरेक्टली ब्राउजर पे यहाँ पे डाल दें तो देखिए ये आपको बता रहा है कि ये जो डोमेन है ये अनअवेलेबल है। और इसी के साथ अगर मैं कुछ ऐसा डोमेन डाल दूं जो किसी ने बुक नहीं किया है तो देखिए यहाँ पे इसने बता दिया कि ये डोमेन अनअवेलेबल है, सॉरी अवेलेबल है। तो इसको हम हटा देते हैं और अब चलते हैं हमारे कोड की तरफ।
दो तरीके से करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा कि इसको हम जावास्क्रिप्ट से कैसे कर सकते हैं, फिर हम PHP पे चलेंगे। तो यहाँ पे क्या करते हैं कि सबसे पहले मैं एक टेक्स्ट बॉक्स बना लेता हूँ। तो उससे भी पहले एक हम फॉर्म टैग बना लेते हैं। मेथड की हमें कोई वैसे ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। और इसके बाद मैं यहाँ पे एक इनपुट टाइप बना लेता हूँ मेरा टेक्स्ट बॉक्स। इसका जो नेम है आ, वो डाल देते हैं डोमेन, और जो इसकी आईडी है यहाँ भी मैं डाल देता हूँ डोमेन। और एक यहाँ पे मैं बटन बना लेता हूँ इनपुट टाइप बू बटन, और इस पे मैं एक ऑन क्लिक का फंक्शन बना देता हूँ चेक डोमेन, और इसकी वैल्यू दे देता हूँ क्लिक here. Simple हमने काम किया है यहाँ पे, एक हमने ऑन क्लिक पे एक फंक्शन को कॉल करा दिया है जावास्क्रिप्ट के। ये लिंक में आ, कोई बात नहीं, हम दोबारा उठा लेंगे। यहाँ पे मैं जावास्क्रिप्ट का कोड लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ। और सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि ये जो फंक्शन है वो बराबर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो हम चलते हैं हमारे पेज पे और मैं यहाँ पे अलर्ट डाल देता हूँ, बराबर चल रहा है हमारा ये, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक jQuery की फाइल को इंक्लूड करा लेते हैं। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे बेसिकली Ajax का यूज करने वाले हैं इस API को हिट करने के लिए। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे jQuery CDN के पास और मिनिफाइड वर्जन में इसका कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया और मैं ये सब हटा देता हूँ और डायरेक्टली इसका बस URL अपने पास ले आता हूँ। आगे हमारे पास, ठीक है। तो अब हम एक एक करके ये डिटेल उठा लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे उठा लेते हैं where domain is equal to jQuery, इसकी आईडी डॉट वेल। यहाँ से हमारे पास डिटेल आ गई। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक आप डिव बना सकते हैं और इस डिव की मैं आईडी दे देता हूँ रिजल्ट। ये हमारे पास डोमेन आ गया। चेक कर लेते हैं कि if domain is equal to blank, अगर यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ तो हम यहाँ पे मैसेज दिखा देंगे प्लीज एंटर डोमेन। हमने डाल दिया डॉट एच टी एम एल और यहाँ पे हमने डाल दिया please P L E S C enter domain name. चलते हैं एक बार, तो मैं यहाँ चलता हूँ, रीलोड कर लेता हूँ, डाल देता हूँ गूगल डॉट कॉम क्लिक here, perfect. और अगर हटा के डालते हैं तो प्लीज एंटर डोमेन नेम। और साथ ही साथ ये जो मेरा मैसेज आ रहा है मैं उसे यहाँ ब्लैंक से भी इनिशियलाइज कर देता हूँ कि जब भी हमारा ये फंक्शन जो है वो कॉल हो तो ये ऑटोमेटिकली सबसे पहले इसे ब्लैंक कर दे। और ये जो रिजल्ट है इसको मैं एक स्टाइल दे देता हूँ और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ कि जो मेरा रिजल्ट है इसका जो कलर है वो कर दे रेड। और अगर हमारा डोमेन में कुछ पड़ा हुआ है हमारे टेक्स्ट बॉक्स में तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ से jQuery J Q U E R Y dot Ajax Ajax call करने वाले हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम किस यूआरएल को हिट करने वाले हैं Ajax के थ्रू, तो मैं मेरा जो API है मैं वहां चलता हूं और API कहाँ था हमारा, ये हमारा API था। मैं ये API को कॉपी कर लेता हूं, ये API हो गया और ये हमारा बेसिकली डोमेन नेम है। तो मैं यहाँ प्लस कर देता हूं डोमेन, डोमेन आ गया हमारा। इसके बाद हमने बोला जब भी सक्सेस होगा तो हम एक फंक्शन को कॉल करेंगे और फंक्शन को बोलेंगे कि जो डेटा मिलता है उसे रिजल्ट में डाल दे। और फिलहाल के लिए कंसोल डॉट लॉग कर देते हैं हम रिजल्ट को। सिंपल कोड है बिल्कुल ये। एक बार हम चलते हैं इधर और इसे रन करके देख लेते हैं, रीलोड कर लेते हैं। यहाँ पे मैं डाल देता हूँ google.com और इसे इंस्पेक्ट कर लेते हैं और एक बार नेटवर्क में जाके और साथ ही कंसोल में जाके मैं क्लिक here करता हूँ। देखिए ये मेरी रिक्वेस्ट आई और ये देखिए परफेक्टली मुझे यहाँ पे आउटपुट मिल गया। अब मुझे बेसिकली जो Domain Availability है ये चाहिए, तो मैं यहाँ कर देता हूँ रिजल्ट डॉट मेरा Domain Availability और इसके डोमेन इन्फो और इसके बाद Domain Availability. तो ये क्या करेगा, मुझे जो मेरा ये वाला पर्टिकुलर वेरिएबल है Domain Availability, इसका आउटपुट दे देगा। एक बार हम इसे रीलोड कर लेते हैं और मैं यहाँ पे डोमेन डाल देता हूँ G O G L E Google dot com और कंसोल इसको हटा लेते हैं और एक बार अभी देखते हैं। जैसे ही हमने क्लिक किया तो कंसोल में चलते हैं। देखिए कंसोल में हमें यहाँ पे मिल गया बेसिकली अनअवेलेबल, मतलब ये डोमेन अवेलेबल नहीं है। तो हम क्या करते हैं कि ये जो हमने वेरिएबल बनाया था, हम यहाँ चलते हैं और इसका जो वेरिएबल है इस पे हम रिजल्ट डाल देते हैं, डोमेन यहाँ डाल देते हैं डोमेन इज कॉन्कैटिनेट और आउटपुट आ गया कि डोमेन अवेलेबल है कि अनअवेलेबल है। चलते हैं, रीलोड करते हैं और अब देखिए google.com डाला मैंने और मैंने बटन पे क्लिक किया। जैसे क्लिक किया तो मेरे पास मैसेज आ गया डोमेन इज अनअवेलेबल। अगर ये डोमेन अवेलेबल होगा, जैसे कि मैं यहां डाल दूं तो क्लिक होगा और मेरे पास आउटपुट आएगा डोमेन इज अनअवेलेबल. देखिए एक तो अभी प्रॉब्लम ये है कि ये थोड़ा सा टाइम लग रहा है, तो हमें यहाँ पे एक लोडर डाल देना चाहिए। चलिए चलते हैं, तो हम यहाँ चलते हैं लोडर जिफ में, एक कि लोडर का थोड़ा सा इफेक्ट आ जाए कि यूजर को भी पता चले कि कोई प्रोसेसिंग हो रही है बीच में, तो उसके लिए मैं एक यहाँ से लोडर कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे लोडर मिल रहे हैं, कोई भी मैं एक छोटा सा लोडर ये ले लेते हैं। चलिए जैसे कि एक छोटा सा लोडर चाहिए मुझे, तो इन सब के साइज बड़े हैं तो मुझे थोड़ा सा इसको या तो फोटोशॉप पे सेट करना पड़ेगा या फिर मैं ये ले लेता हूँ। ये मुझे छोटा लग रहा है, परफेक्ट, ये वाला मुझे छोटा लग रहा है बिल्कुल डोमेन। ये डोमेन हम ले लेते हैं और सॉरी ये हम जिफ ले लेते हैं और इसे हम हमारे फोल्डर में डाल लेते हैं। तो मैं चलता हूँ इधर, मेरे फोल्डर का पाथ ले लेता हूँ, सेव करते हैं इसे और मैं यहाँ डाल देता हूँ लोडर। लोडर डॉट जिफ आ गया हमारे पास। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे कि जब भी हम इस बटन पे क्लिक करेंगे और अगर हमारा ये इधर आएगा तो हम यहाँ डाल देते हैं इमेज एसआरसी और यहाँ डाल देते हैं लोडर डॉट जिफ। परफेक्ट, बिल्कुल ठीक लग रहा है ये। चलते हैं इधर, एक बार रीलोड कर लेते हैं। अब देखिए जैसे ही हमने डाला गूगल डॉट कॉम, इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं, क्लिक here करते हैं, तो देखिए हमारा लोडर आ गया। जैसे ही हमारे पास रिजल्ट आ गया आया तो हमारे पास यहाँ मैसेज आ गया डोमेन इज अनअवेलेबल। परफेक्ट, एक काम हो गया हमारा। जावास्क्रिप्ट के थ्रू ये कैसे कर सकते हैं ये हमने देख लिया। अब नेक्स्ट काम, मैं ये पहले अननेसेसरी की जो मेरी फाइल्स ओपन है मैं वो बंद कर देता हूँ। तो जावास्क्रिप्ट से कैसे करना है वो हमारा काम यहाँ पे क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट काम हमारा ये है, ये देखना कि अगर हमें इसे PHP के थ्रू, कर्ल के थ्रू करना होता तो हम वो कैसे करते हैं। तो अब ये कोड को PHP से करने के लिए हम क्या करते हैं कि हम हमारे एडिटर में चलते हैं और हम सबसे पहले यहाँ पे एक और फाइल क्रिएट कर देते हैं। तो लेट्स से मैं एक फाइल बोल देता हूँ get.php। तो मैंने get.php से एक फाइल बना ली और ये जो रिजल्ट वाला हमारा सारा काम था ये हम यहाँ से हटा देते हैं और ये जो Ajax के थ्रू हम ये डेटा लेके आ रहे थे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ये जो URL data ला रहा है हम ये सब हटा देते हैं और इसकी जगह पे मैं इसे एक तो मैं बंद कर देता हूँ। ओके ओके तो एक तो हम क्या करते हैं कि जो URL है URL में अब डाल देते हैं हम get.php और साथ ही साथ ये जो डोमेन है जो यूजर ने डाला है इसको हम यहाँ पे पास कर देते हैं। तो मैं बोल देता हूँ data is equal to concatenate डोमेन, ये हमारा जाएगा इधर और हम क्या करेंगे, जो भी हमें रिजल्ट पे मिलेगा, या हम इसे फिलहाल के लिए कमेंट आउट कर देते हैं और मैं यहाँ पे जो रिजल्ट है उसे कंसोल में ले आता हूँ। तो हमने डाला कंसोल डॉट लॉग और ये जो लोडर आ रहा है मैं टाइम बिन के लिए इसको भी कमेंट आउट कर देता हूँ। Get.php के पास चलते हैं और get.php पे हम सबसे पहले क्या करते हैं, जो डोमेन है उसको एक वेरिएबल में ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैं पोस्ट के थ्रू डोमेन को ले लेता हूँ और यहाँ पे मुझे इस बार टाइप में, या एक काम करते हैं सबसे पहले तो मैं ये जो मेरी पुरानी वाली फाइल थी मैं एक काम करता हूँ उसको वैसे ही रहने देता हूँ कि अननेसेसरी अगर आप लोगों को Ajax के थ्रू करना है तो आप वो भी कर सके। मैं क्या करूँगा कि मेरे जो Source Code है उसमें दोनों चीज़ें डाल दूंगा जिससे कि आप लोगों के लिए थोड़ा हेल्प हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, इस फाइल को ऐसे ही रहने देता हूँ, एक और फाइल बना लेता हूँ यहाँ पे, let's say P H P dot P H P, मतलब हम लोग ये PHP से करने वाले हैं। और अब मैं यहाँ पे मेरा कोड चेंज कर लेता हूँ जो मैंने उधर कर रहा था। सबसे पहले तो मैं ये URL में इसे हटा ही देता हूँ, इसकी जगह दोबारा डाल देता हूँ URL और यहाँ पे मैं बोल देता हूँ get.php। इसके बाद डेटा, तो मैं यहाँ से ले गया domain is equal to concatenate domain और एक मैं बोल देता हूँ यहाँ पे टाइप, टाइप मेरा हो जाएगा यहाँ पे पोस्ट, बेसिकली मेथड जिस मेथड से हमें डेटा लेके जाना है। इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ क्योंकि फ़िलहाल मुझे देखना है कि मुझे क्या डेटा मिलता है। और यहाँ हम बोल देते हैं कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैं कर देता हूँ इसको रिजल्ट। इसको बंद कर देते हैं अभी, ओके। और ये लोडर को मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। तो ये मेरी यहाँ पे फंक्शनैलिटी हो गई। एक बार मैं कोड चेक कर लूँ, get.php के पास चलते हैं और फिलहाल खाली यहाँ पे ये जो डोमेन मिला है इसको मैं प्रिंट करा देता हूँ। एक बार चलते हैं हम पेज को php.php इंस्पेक्ट कर लेता हूँ मैं एक बार चेक करने के लिए कि हमारा ये प्रॉपर चल रहा है नहीं चल रहा है। चलने से पहले ही आ गई एक एरर, एरर आई है, देखते हैं। ओके, जो मेरा एक कोलन है ये यहाँ पे मिसिंग है, कोई बात नहीं, रीलोड कर लेते हैं। कंसोल में देखिए कोई भी एरर नहीं है और अब यहाँ पे डाल देते हैं google.com। क्या लिख रहा हूँ मैं, गूगल डॉट, ये क्या हो गया, google.com। Okay, click here पे क्लिक करते हैं, ये क्लिक here पे गया, रिक्वेस्ट आपके नेटवर्क पे गई, वहां से आ गया, परफेक्ट चल रहा है बिल्कुल ठीक है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहां से जो हमें आगे का काम है वो हमें कर्ल के थ्रू करना पड़ेगा। तो सबसे पहला काम मैं क्या करता हूं, मेरा एक URL नाम से वेरिएबल बना लेता हूं और उसमें मुझे कर्ल के थ्रू जिस URL को हिट करना है मैं वो ले लेता हूं। ये है मेरा URL।
और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ डॉट वेरिएबल डोमेन। ये हो गया मेरा वेरिएबल आ गया। इसके बाद हम क्या करते हैं, कल का जो कोड है वो लिख लेते हैं। तो कल का कोड लिखने के लिए सबसे पहला काम मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक हम बना लेते हैं डॉलर सी एच नाम से वेरिएबल और हम बोल देते हैं कर्ल अंडरस्कोर इनिट। कर्ल को इनिशियलाइज कर देते हैं। इसके बाद कर्ल अंडरस्कोर सेट ओपीटी, यहाँ पे हमें एक एक करके वेरिएबल डाल देंगे हम। तो कर्ल का हमारा जो पॉइंटर था वो आ गया और हम सबसे पहले यहाँ पे यूआरएल इनिशियलाइज कर देते हैं। तो हम लिख देते हैं कर्ल और OPPT, curl OPT underscore URL. यहाँ पे हम डाल देते हैं हमारा यूआरएल जो हमें हिट करना है, डॉलर यूआरएल। तो हमने बता दिया कि इस यूआरएल को हमें हिट करना है, ठीक है। यहाँ तक कर्ल अंडरस्कोर सेट ओपीटी, और चलिए ये हम बाद में करते हैं, पहले आपको मैं इसका जो रिक्वायरमेंट जब आएगा मैं आपको तब बता दूंगा। एक वेरिएबल बनाया हमने डेटा और हमने बोला curl underscore E X E X execute करने के लिए हमने बोल दिया कि ये जो हमारा है डॉलर सी एच इसको एग्जीक्यूट कर दिया जाए। और ये जो एक काम करते हैं, पहले इसी को एक बार चला के देखते हैं, फिर आगे जो रिक्वायरमेंट आएगी मैं आपको बताता रहूंगा। चलते हैं, इसे बंद करते हैं, google.com, click here, request गई, आए तो देखिए ये जो डेटा आया इस बार ये डेटा हमें किसने दिया, हमारे get.php ने। अब अगर आप यहां पे देखें तो हमने प्रिंट तो कुछ किया नहीं, पर फिर भी हमें डेटा मिल रहा है। तो हमें यह बोलना पड़ेगा कल को कि भाई आप खुद से कोई डेटा हमारे स्क्रीन पे आउटपुट में मत डालो। तो उसके लिए हमें बोलना पड़ेगा curl opt underscore return transfer और इसको बोलना पड़ेगा वन, और यहां डाल देते हैं सेमी कोलन। एक बार अब चेक करते हैं, इसको बंद करते हैं और क्लिक here करते हैं। तो देखिए जैसे क्लिक here किया, इस बार आपको आउटपुट में कुछ भी नहीं मिला। तो ये हमारे पास आ गया वेरिएबल। अब ये जो हमें डेटा मिला वो जेसन में मिला। तो हम यहाँ क्या करते हैं, एक वेरिएबल बना लेते हैं जेसन और बोल देते हैं जेसन अंडरस्कोर डीकोड। हमारा डीकोड हो गया और हम ई को प्री Print underscore R dollar JSON. तो ये क्या होगा, जेसन की जो डेटा आपको मिला ये हम जेसन के थ्रू डिकोड कर देंगे। जब डिकोड होगा तो ये हमें मिल जाएगा एरे के फॉर्मेट में। चलते हैं और क्लिक here पे करते हैं क्लिक और देखते हैं क्या होता है। तो देखिए ये हमें जो डेटा था वो मिल गया इस बार ऑब्जेक्ट की फॉर्म में, एक्चुअली एरे की फॉर्म में नहीं। तो हम डाल देते हैं वन। अब देखिए ये क्या करता है, क्लिक here और देखिए ये क्या करता है। देखिए क्या अंतर हुआ, अभी तक ऑब्जेक्ट में मिल रहा था और अब आपको एरे में मिलने लगा। तो जैसे ही आप जेसन अंडरस्कोर डिकोड में एक सेकंड पैरामीटर डाल देते हैं तो वो क्या करता है, आपका जो आउटपुट है उसको आपको कन्वर्ट करके दे देता है एरे के फॉर्मेट में। तो हमने बोला यहां से इसके अंदर जाना और इसके अंदर जो ये वेरिएबल है भाई ये हमें दे दो। चलते हैं फिर से देखते हैं क्या होता है। क्लिक here करते हैं, मिल गया हमें अनअवेलेबल। या फिर अगर आप इस तरीके से लेना चाहें तो इस तरीके से भी ले सकते हैं। और अगर हम जेसन के थ्रू लेते हैं, हम इसे हम देखते हैं कि अगर हमें जेसन के थ्रू बेसिकली ये एरे दे रहा है तो हम क्या करेंगे, यहां से इस एरे को बोलेंगे कि भाई तू एक काम कर, हमें जेसन में कन्वर्ट करके दे। तो हम बोलते देते हैं इको जेसन अंडरस्कोर इनकोड और हम डाल देते हैं ये वेरिएबल। अब देखते हैं आउटपुट क्या आया। अब जो आउटपुट आया, सॉरी, अब जो आउटपुट आया वो हमारे पास ये आ गया, बिल्कुल ठीक है। अब चलते हैं इधर। अब जो ये आउटपुट आया ये हमें मिला जेसन में। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले बोलना पड़ेगा वेरिएबल, और यहां हम एक वेरिएबल बना लेते हैं, लेट से गेट डेटा, और हमें बोलना पड़ेगा कि जो आउटपुट मिला उसको जेसन में जो हमें आउटपुट मिला उसको हमें करना पड़ेगा यहां पे पार्स। तो मैं एक काम करता हूं, ये गेट डेटा का आउटपुट देखता हूं अब क्या मिलता है मुझे। रीलोड कर लेते हैं, google.com, डिलीट करते हैं, क्लिक here करते हैं और कंसोल करते हैं। तो देखिए कंसोल में मेरे को ये डेटा आ गया। अब हम क्या करते हैं, इस डेटा में से Domain Availability निकाल लेते हैं, देखते हैं आती है कि नहीं आती। डॉट सी ओ एम और क्लिक here, डेटा आया, देखिए अनअवेलेबल मिल गया हमें, हमारा काम हो गया। तो हम ये जो वेरिएबल था इसको कर देते हैं कमेंट आउट, इस डेटा को लेते हैं, हटाते हैं और यहां पे ये डेटा डाल देते हैं और इसको इनेबल भी कर देते हैं। अब और अब इसे फाइनली रीलोड करते हैं। अब हम जाते हैं google.com पे और क्लिक here करते हैं तो देखिए लोडर आ गया हमारा। जैसी डेटा आया तो हमें ये मिल गया, वन टू टू वन कर देते हैं, बिल्कुल आ गया हमारे पास डोमेन अवेलेबल। तो देखिए दो तरीके मैंने आपको बता दिए कि अगर आपको Ajax के थ्रू करना है तो कैसे करना है, और अगर आपको कर्ल के थ्रू इसको करना है तो आप इसको कैसे अचीव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारे पास तरीका होता है कि जब हमें PHP में किसी API को हिट करना होता है और अगर आपके पास वो API Ajax से या जावास्क्रिप्ट से भी अगर आप हिट करना चाहते हैं तो ये तरीका आपको मिल जाता है उसे जावास्क्रिप्ट से हिट करने का। तो फ्रेंड्स आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे आपकी जो चीजें कवर होती हैं वो ये होती हैं, एक तो आपको कर्ल का यूज करना आएगा कि कर्ल हम क्यों यूज करते हैं और कैसे यूज करते हैं, Ajax आप सीखेंगे कैसे यूज होता है, और दूसरी चीज कि हम लोगों को जो बोला जाता है कि APIs क्या होते हैं, PHP में अगर API यूज करना है तो वो बहुत टिपिकल होता है, एक्स वाई जेड लोग बोलते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे बहुत ही सिंपल से तरीके से बता दिया है कि अगर आपको एक API को यूज करना है, और एक इसमें स्पेसिफिकली चीज ये है कि जो ये API है वो गेट API है। अगर आप यहाँ जाएंगे तो इसने गेट रिक्वेस्ट दिया, मतलब इस यूआरएल को अगर आप हिट करेंगे तो आपको डेटा मिल जाता है। तो ये आपके पास तरीका होता है अगर आपको किसी यूआरएल को या फिर गेट API को हिट करना है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं jQuery, जावा, Ajax से, और उसके साथ ही साथ अगर आपको PHP के थ्रू उस चीज को करना है तो। सो फ्रेंड्स आई होप कि आप लोगों को हमारा जो आज का वीडियो है वो क्लियर हुआ होगा। अगर फिर भी आपका कोई इश्यू है यहाँ पे तो आप एक काम कर सकते हैं कि जो हमारा वीडियो का कमेंट बॉक्स है आप उसमें जाके अपनी प्रॉब्लम जो है वो मुझे बता सकते हैं। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपका जो इशू है उसको रिजॉल्व कर सकूं। और फ्रेंड्स अगर ये जो Source Code है हमारा आपको ये चाहिए तो वो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके वहां पे जो लिंक है उससे आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। और उसी के साथ फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको मेरा पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और उसी के साथ हमारे चैनल को Subscribe भी करिए। Thank you.